नमस्कार साथियों, 25 दिसंबर के दिन नए क्रिमिनल लॉज यानी बीएसए भारतीय साक्ष्य अधिनियम, बीएनएसएस भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और बीएनएस भारतीय न्याय संहिता, इन तीनों को भारत की संसद से तो मान्यता मिल ही गई थी, इनको राष्ट्रपति की भी मान्यता मिल गई, यानी राष्ट्रपति का असेंट मिल गया और साथ ही ये नोटिफाई भी कर दिए गए, ऑफिशियल गैजेट में नोटिफाई हो गया। क्या इसका मतलब है कि ये लॉज लागू हो गए, एनफोर्स हो गए? मैं फिर क्लैरिफिकेशन आपको दे रहा हूं, ये कानून लागू नहीं हुए हैं। ध्यान से सुनिए इस बात को, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूबर्स ये बता रहे हैं कि कानून लागू हो गए, नए कानून आ गए, समाचार पत्रों में ये चल रहा है कि गजट नोटिफिकेशन आ गया और स्टूडेंट पूरी तरह से कंफ्यूज्ड हैं। उनको बार-बार ये समझने में दिक्कत हो रही है कि क्या गजट नोटिफिकेशन का मतलब कानून का लागू हो जाना है। मैंने ही अपने लास्ट लेक्चर में बताया था कि जब तक गजट नोटिफिकेशन नहीं आएगा तब तक नए कानून लागू नहीं होंगे। अब गजट नोटिफिकेशन आ गया तो इसका मतलब क्या समझें कि कानून लागू हो गया है? मैं आपको आंसर दे दूं, नहीं, नए कानून लागू नहीं हुए हैं। अगर आप गजट नोटिफिकेशन को ठीक से पढ़ें तो सरकार ने कानून बन गया इसकी घोषणा कर दी है, लेकिन उसमें लिखा हुआ है the date of enforcement shall be notified by the central government. सरकार, जो केंद्र की सरकार है, वो जो है गजट नोटिफिकेशन लाएगी वापस से और बताएगी कि ये कब से लागू होंगे। मतलब लागू होने का डेट, उसे कहते हैं डेट ऑफ एनफोर्समेंट, अभी तक नहीं दिया गया। फिर दूसरी इंपॉर्टेंट बात आप समझें, तीन जो कानून हमारे पास हैं जिसमें बीएनएस, बीएसए और सीआरपीसी, तो जो बीएसए है उसे आप देखें, यानी भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023, तो वहां लिखा है ये उस दिन से लागू होगा जैसा कि सरकार नोटिफाई करेगी। लेकिन अगर बीएनएस और बीएनएसएस की भाषा को देखें तो उससे पता चलता है कि फिलहाल ये दोनों कानून अभी लागू नहीं होने वाले, और जब कभी भी लागू होंगे तो इनके पार्ट्स अप्लाई होंगे। पार्ट्स मतलब कुछ भागों को, कुछ धाराओं को लागू किया जाएगा, कुछ धाराएं समय-समय पर लागू होंगी। मैं आपके लिए प्रोविजन रीड कर दूं तो बीएनएस जो है भारतीय न्याय संहिता 2023, इसके चैप्टर 1 के सेक्शन 1 के क्लॉज 2 में जाएंगे तो लिखा है it shall come into force on such date as the central government may by notification in the official gazette appoint and different dates may be appointed for different provisions of this Sanhita. तो जो मैंने अभी आपके सामने रीड किया और जो आपने गैजेट नोटिफिकेशन का फर्स्ट पेज चैप्टर 1 जिसका आपने अभी, अ, स्क्रीन में स्क्रीनशॉट देखा, उसको पढ़ने के बाद समझ में आता है कि सरकार बीएनएस को फिलहाल पूरी तरह से लागू नहीं करने वाली। इवन बीएनएसएस भी पूरी तरह से शायद ही लागू हो पाए, उसके भी कुछ प्रोविजंस कुछ पार्ट में देश के कुछ भागों में धीरे-धीरे करके लागू होंगे। जो कुछ भी हो, ये कानून जब तक एनफोर्समेंट के डेट के साथ नोटिफाई नहीं होते तब तक ये कानून लागू नहीं होंगे, इस बात को ध्यान रखिए। फिर एक बात और समझा दूं, अगर ये कानून लागू हो भी गए तो जो पुराने बेयर एक्ट और किताबें हैं वो काम में आती रहेंगी। कारण मैं समझा दूं क्यों, उसका कारण ये है कि जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो हमारा बीएनएस भारतीय न्याय संहिता ये 26 जनवरी 2024 को लागू हो जाता है, एग्जाम्पल लेते हैं, अभी तक इसकी डेट नहीं आई है ना, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं।
और 25 तारीख को अगर कोई ऑफेंस हुआ है, 25 जनवरी को कोई अपराध हुआ है, तो उस पर आईपीसी के प्रोविजंस लागू होंगे। इसका मतलब यह है कि वो मामला जब तक चलेगा तब तक आईपीसी के प्रोविजंस लागू होंगे। इसका ये मतलब हुआ कि पुलिस वालों को, जजेस को, एडवोकेट्स को, इन सभी को दो किताबों को साथ लेके चलना पड़ेगा। 26 जनवरी के बाद वो किताबें काम में आएंगी जिनका नाम बीएनएस, बीएनएसएस और बीएसए है। वहीं 26 जनवरी के पहले वो किताबें काम में आएंगी जिसका नाम आईपीसी, सीआरपीसी और एविडेंस है। मैं वापस से रिपीट कर दूं, ये सिर्फ एक उदाहरण था। 26 जनवरी की डेट आप वो डेट समझें जिस डेट को सरकार नोटिफिकेशन देगी इसके एनफोर्समेंट के बारे में। मैं वापस से समराइज कर दूं, आप सबके कंफ्यूजन को दूर कर दूं कि अभी भी आईपीसी, सीआरपीसी और एविडेंस ही देश में लागू है, नए कानून देश में लागू नहीं हुए हैं। आज जब मैं लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूं ये 30 दिसंबर 2023 है और आज की डेट तक गवर्नमेंट ने इन कानूनों के लागू होने की डेट नहीं बताई है। मुझे उम्मीद है कि इस छोटे से लेक्चर से आपके सारे कंफ्यूजन दूर हो गए होंगे। कुछ और आप पूछना जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर जुड़िए। डाउट्स आपके मन में नहीं होने चाहिए अगर आप Vidhik Shiksha से जुड़े हुए हैं तो। जुड़े रहना है आपको अपने फेवरेट प्लेटफॉर्म Vidhik Shiksha से। सारे डाउट को क्लियर करना है और समझते रहना है देश के कानून को आसान शब्दों में। नमस्कार, जय हिंद।